मैं तो स्वागत करता हूं। मुझे लगता है कि इस बात, इस मुद्दे पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। देश में एक आम राय बन चुकी है कि ये जो योजना थी ये नौजवानों के सेना के हित में नहीं है। बहुत जल्दबाजी में फैसला लिया गया और थोपा गया, कोई संवाद नहीं हुआ, कोई संसद में चर्चा नहीं हुई, कोई विचार विमर्श नहीं किया गया एक्सपर्ट्स वगैरह से, ये आनन फानन में थोप दिया गया। और मैं स्वागत करता हूं आज की जो दूसरा पॉलिटिकल दल है, जो आज NDA के घटक हैं, वो भी इस बात को उठा रहे हैं, क्योंकि ये बात राजनीति से प्रेरित नहीं है, ये हकीकत है कि Agniveer जैसी योजना से जहां नौजवानों को सिर्फ चार वर्ष तक नौकरी करने का मौका दे रहे हैं, वो बात गलत है। इससे बहुत सारे नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा सेना के ऊपर। तो मैं तो इसका स्वागत करता हूं। Congress पार्टी ने मैनिफेस्टो में हम सब ने कहा है कि हम Agniveer के खिलाफ हैं और सत्ता में आते हम इसका, इसको रद्द कर कर पुरानी भर्ती चालू करेंगे। इसमें कोई चेंज नहीं है। हम अपने स्टैंड पर अड़िग हैं और कमिटेड हैं, और जो कोई व्यक्ति, जो दल, जो विचारधारा, जो नेता इस स्टैंड के पक्ष में है, हम उसका स्वागत करते हैं। बल्कि मैं तो साधुवाद देना चाहता हूं सब लोगों को कि राजनीति से ऊपर उठकर वो इस मार्मिक मुद्दे को आज रेखांकित कर रहे हैं। मुझे लगता है कि हमें पुरानी भर्ती चालू करनी पड़ेगी और बाद में उसके बाद विकल्प देख सकते हैं क्या हो सकता है। जो फौज की रिक्वायरमेंट्स हैं, एवरेज एज को कम करना है या कुछ और चेंजेस लाने हैं, वो सौ तरीके करने के, लेकिन सारी भर्ती बंद कर कर, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सारी बंद करके सिर्फ एक ही द्वार खोल के रखें Agniveer का, ये हमको बिल्कुल गवारा नहीं है। मुझे लगता है कि इसको समाप्त करना पड़ेगा। उसके पश्चात अगर कोई और विकल्प होंगे उसको तलाश सकते हैं, लेकिन जिस तरह से इसको किया गया, संवादहीनता के कारण और विचार विमर्श किए बिना इसको थोपा गया, उसका विरोध करते हैं। मैं नहीं कर रहा हूं, पूरे देश में खासकर उन राज्यों में जहां पर बहुत से लोग सेना में जाने को उत्सुक रहते हैं नौजवान, उनके वहां आप देखिए, आप वहां पे निराशा है। और ये देश के लिए बात है, इसमें कोई Congress BJP की बात नहीं है। मुझे लगता है कि इसको निश्चित रूप से सरकार कोई भी हो उसको लागू करने का फायदा ना देश को है, ना जनता को है, ना सेना को है। बिल्कुल नहीं। मैंने तीन महीने पहले ऑन रिकॉर्ड कहा था कि Congress की BJP से ज़्यादा सीटें आएंगी। पच्चीस में से लोगों ने मुझे कहा कितनी सीट जीतेंगे, मैंने कहा भाजपा से ज़्यादा जीतेंगे, और आज लगभग बराबरी में हम आए हैं। तो हम लोग को मालूम था, क्योंकि जनता के अंदर बहुत लंबे समय से एंटी इनकम्बेंसी थी सांसदों के खिलाफ, और सरकार का जो रवैया है, जिस डबल इंजन की दुहाई हमेशा भाजपा देती है, वो डबल इंजन फेल हुआ है, उत्तर प्रदेश में हुआ है, Rajasthan में हुआ है और हरियाणा में हुआ है। और Rajasthan के अंदर विशेष रूप से मुझे लगा कि हमारा जो उम्मीदवारों का चयन था, जिन मुद्दों को लेकर हमने अपना प्रचार किया, उनको लोगों ने बहुत हाथों हाथ लिया और पसंद किया। और जो नई सरकार Rajasthan की है, ये कोई ज़्यादा कोई छाप नहीं छोड़ पाए लोगों के जहन के अंदर, इसलिए सबका लाभ हम लोगों को मिला। लेकिन हमने बड़ा आक्रामक और बड़ा फोकस्ड लेकिन संयमित हमने अपना प्रचार रखा।
देखिए, मुझे लगता है कि ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण इसलिए हो गए थे क्योंकि 10 साल से सरकार दिल्ली में थी और लोगों को एक परहेज था जिस प्रकार की राजनीति हो रही थी, आक्रमण की राजनीति, आरोप करने की राजनीति, सरकार के तंत्र का दुरुपयोग करने की राजनीति, और हर जगह लोगों ने भाजपा को कम आंका अधिकांश राज्यों के अंदर। Rajasthan के अंदर जैसा आपने कहा, भाजपा के पास पहले 25 सीटें थीं, इस बार हम लोग 11 सीट जीत कर आए हैं और ये सब लोगों की सामूहिक मेहनत थी। हम लोगों का मैनिफेस्टो, हमारे मुद्दे, हमारे इश्यूज और जिन मुद्दों की हम चर्चा हम चुनाव में करते थे, Agniveer जैसा इशू, उसको आज वो लोग जो NDA में हैं उस बात को उठा रहे हैं क्योंकि जनता से जुड़े हुए मुद्दे थे, किसानी के, बेरोजगारी के, महंगाई के, उन इश्यूज को हमने टेकअप किया और सबने मिलकर मेहनत करी, इसलिए अच्छे परिणाम आए हैं पिछली बार से Congress पार्टी के लिए। देखिए, BJP तो कहती थी कि 543 सीटों पे एक ही चेहरा लड़ रहा है। उन्होंने कहा उम्मीदवार मत देखो, आप हमको देखो, हमको वोट डालो। तो ये कहना कि अब बहाने डालना कि चयन गलत हो गया या हमारा रणनीति गलत हुई, आपने कहा कि हम तो 300 पार, 400 पार, 500 पार जाएंगे। 303 सांसदों से आपने चुनाव शुरू किया जब अभियान चालू हुआ। आज आप पैंसठ सत्तर सांसद कम हुए हैं। आपने अपने आप को 370 on the floor of the house कहा, हम 370 जीत कर आएंगे, 400 जीत कर आएंगे। तो ये जो रिवर्सल हुआ है ये सिर्फ प्रत्याशियों के चयन, प्रत्याशी बेचारों का क्या लेना देना है, वो तो कई जगह तो मैंने देखा प्रत्याशी अपनी फोटो नहीं लगा रहे थे, उनको लगा कि बस एक चेहरे पर चुनाव हो रहा है। तो वो अहम और अहंकार जो है उसको भी लोगों ने बहुत पसंद नहीं किया। और भारतीय Janta Party को मुझे लगता है कि एक संदेश जनता ने दिया है, आंकड़े अलग बात है, लेकिन सिर्फ अगर आप मूल्यांकन करें परिणामों का, वो एक स्पष्ट संदेश गया है कि हम इस प्रकार की राजनीति को पसंद नहीं करते कि आप निर्वाचित मुख्यमंत्रियों को जेल में डाल दें, Congress पार्टी के बैंक के खाते बंद कर दें, और एक आक्रमण प्रतिशोध की राजनीति का जो परिचय दिया सरकार ने उसको लोगों ने पसंद नहीं किया। और ये मैंडेट जो है उस प्रकार की राजनीति के खिलाफ है मैंडेट। देखिए, मैंने तो हमेशा पैरवी करी है नौजवानों को मौका देने की, और इस बार Congress पार्टी को बहुत लाभ मिला क्योंकि काफ़ी नए लोगों को हमने टिकट दिए Congress पार्टी ने, उनको अधिकांश लोगों को जीत कर आए हैं। एक जयपुर ग्रामीण से हम चुनाव लड़े, एक नौजवान को टिकट दिया, वो 30 साल के हैं, वो 1600 वोट से चुनाव हारे हैं, 1600 वोट से, और वो भी बहुत अजीब तरीके से चुनाव उनको हराया गया है। लेकिन अधिकांश जगहों पर हमने प्रत्याशियों का चयन बहुत पहले किया, वहाँ के जो सामाजिक समीकरण हैं उनके, उनको समझकर हम लोगों ने अपने लोगों को टिकट दिया और सबने मिलकर काम किया। मुझे लगता है कि सबने मिलकर मेहनत करी और उसी का परिणाम है कि हम लोग एक अच्छा संख्या बल लेकर चुनाव जीत कर आए हैं, चाहे वो हरियाणा है, चाहे वो Rajasthan है। और ये वो पट्टी है जहाँ पर जो उत्तर भारत में कहा जाता है कि वहाँ किसान बहुत हैं, वहाँ पे फौजी बहुत परिवार वहाँ रहते हैं। तो ये सारा प्रभाव जो उनके 10 साल के कार्यकाल का था, एंड इनकम्बेंसी थी, Agniveer जैसी स्कीम्स थी, किसानों के प्रति जो उनका एक नकारात्मक रवैया था, उसका लाभ हम लोगों को मिला। लेकिन हमारा संदेश जनता तक पहुंच सका इस पूरे क्षेत्र में। जैसा आपने कहा, दौसा, टोंक, माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, इस पूरी बेल्ट में यहाँ Congress पार्टी को अच्छा बहुमत मिला है और जो शेखावाटी वाली बेल्ट है वहाँ पर भी हम लोग अच्छा परफॉर्म किए हैं। तो 11 सीट हम लोग जीत कर आए हैं 25 में से। मुझे लगता है कि ये जो हम पहले शून्य थे वहाँ से अब 11 पर पहुंचे हैं, तो ये एक सकारात्मक संकेत है और मुझे लग रहा है कि इसका आत्मचिंतन भाजपा को करना चाहिए कि वो डबल इंजन होने के बावजूद भी इतने कम सांसद क्यों जिता के पाए, जिता पाए यहाँ से। तो ऐसे तो कई फैसले हमारे साथ भी हुए हैं जिसका फायदा भाजपा को मिला है। तो बड़े चुनाव में ऐसा बैलेंस हो जाता है, कई जगह भाजपा को फायदा, कई जगह Congress को फायदा, लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है कि यहाँ पे किसान वर्ग और जो नौजवान वर्ग हैं उन्होंने इस बार जो रुझान था और आंकड़े आप सब लोगों के जो एग्जिट पोल वगैरह थे वो बिल्कुल धरातल से परे थे, हकीकत कुछ और थी। इसलिए सारी बेल्ट में उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी पार्टी समाजवादी पार्टी बनकर आई है और हरियाणा, Rajasthan हर जगह, बंगाल हर जगह लोगों ने भाजपा को नकारा है। और मैं इसलिए कहता हूँ कि हमने जो इशू फोकस किए, एमएसपी पे कानून बनाने की बात हम लोगों ने करी, हमने लोगों को आर्थिक मदद गरीबों को देने की बात करी, हमारे एजेंडा को, हमारे मैनिफेस्टो को लोगों ने पसंद किया, इसीलिए INDIA Alliance और Congress पार्टी को इतना जना, जनता का आशीर्वाद मिला है हम लोगों को। देखिए, वो भविष्य में क्या होगा मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जैसे आपने कहा कि मैं क्योंकि Rajasthan से आता हूँ और यहाँ पर हमारा संगठन, हमारी पार्टी और मजबूत हो, ये मेरी प्राथमिकता रहेगी। लेकिन मुझे जो भी जिम्मेदारी दी है पार्टी ने, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर पर हो या प्रदेश में हो, सरकार में हो, संगठन में हो, मैंने उस जिम्मेदारी को बखूबी निभाया है और भविष्य में जो मुझे काम दिया जाएगा मैं उसको करूँगा। लेकिन मुझे लगता है कि ये राज्यों में अगर हम मजबूत होते हैं, हम कर्नाटक में जीते, तेलंगाना में जीते और हिमाचल में जीते विधानसभा के चुनाव, उन स्टेट इलेक्शंस को जीतने के बाद पूरे देश के पार्टी के कार्यकर्ताओं को ऊर्जा मिलती है। तो मुझे लगता है कि स्टेट्स में हम लोगों को जीतना बहुत ज़रूरी है आने वाले समय में, और जिन स्टेट्स में हम कमज़ोर हैं वहाँ पर ये सही समय है संगठन को पुनर्जीवित करने का और लोगों को और अपने साथ जोड़ने का। तो जो भी जिम्मेदारी मुझे दी जाती है मैं उसको पूरा निभाता हूँ, भविष्य में भी ऐसा ही करूँगा।